हाय गाइस, हेलो चपाटी, कैसे हो आप सब लोग? आई होप सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। My dear students, मैं Vinod Kumar बहल आप सभी बच्चों का हमारे इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। वेलकम और welcome back to this channel. बच्चा पार्टी, आज के वीडियो का कॉन्टेक्स्ट क्या है मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि आप सबको पता है कि यार हमारे जो है ना वेकेशंस आने वाले हैं और अब हमें थोड़ा सा प्रोडक्टिव रहना पड़ेगा। हो सकता है कि हमारे बहुत सारे बैकलॉग्स बने हों, हो सकता है कि आ, हमने अभी तक उतना अच्छे तरीके से नहीं पढ़ाई करी हो, लेकिन अब ये जो 10 से 12 मिनट की वीडियो रहने वाली है, इसको आप स्पीड इंटू 1.5 या इंटू 2 पे भी देख सकते हो, जैसा आपको सही लगे। अब ये जो 10-12 मिनट की वीडियो रहने वाली है, ये आपका पूरा एक महीने का स्केड्यूल बनाने वाले कि हम यार क्या किस तरीके से करना चाहिए, किन पॉइंटर्स का हमें ध्यान रखना पड़ेगा, क्या क्या फैक्टर ऐसे होने चाहिए जो हमें जो है ना ये अपनी रूटीन के अंदर डालने चाहिए और क्या ऐसे फैक्टर्स जो हमें अपने रूटीन से निकालने चाहिए, कितने घंटे पढ़ने पड़ेंगे और क्या कैसे करना पड़ेगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले यार मैं यही कहूंगा कि नीचे हमारा डिस्क्रिप्शन का डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का चैनल का लिंक है और मेरे कम्युनिटी का लिंक है, आपको वो भी ज्वाइन करना चाहिए। My dear students, हम एक आइडियल मान के चलते हैं कि आप सब बच्चों के पास अभी थर्टी डेज का टाइम है, ठीक है ना। एक थर्टी डेज की वेकेशंस का टाइम मान लेते हैं, समर हॉलीडेज मान लेते हैं इसको, चाहे कुछ भी आप नाम दे दो, ठीक है ना। और अभी जो है ना बच्चा, हमें इसके अंदर क्या क्या चीज कवर करनी है, हमें इसके अंदर हमारा बैकलॉग्स भी कवर करना है, हमें इसके अंदर हमारा जो न्यू आएगा, जो हमारा न्यू सिलेबस है उसको भी कवर करना है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि भाई आप लोग कोचिंग नहीं ले रहे होंगे या फिर क्लासेस नहीं ले रहे होंगे या फिर कुछ भी, हमें सब कुछ कवर करना है। हाँ, अगर कोई बच्चा ऐसा है जो अभी तक ऑनलाइन या फिर किसी कोचिंग के साथ नहीं जुड़ा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा होगा, ठीक है ना। मेरे प्लस बैचेस में आप लोग आ सकते हो VKARMY कोड यूज करके। हाल फिलहाल आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल रहा है, टेन तो मिलेगा ही मिलेगा, राइट बच्चा पार्टी। तो ये आप कर सकते हो और काफी मतलब ज्यादा अच्छे तरीके से हम वहां पढ़ा रहे होते, ठीक है। नए नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो बैकलॉग्स हो गया और साथ ही साथ में न्यू सिलेबस कैसे कवर करें। यहां पर हम बात कर रहे होंगे डाइट से रिलेटेड की, ठीक है ना, और स्लीप से रिलेटेड की कितने घंटे सोना चाहिए, कितने घंटे पढ़ना चाहिए, क्या कैसे करना चाहिए। देखो, मैं ऐसा कोई time table ना आपको बना के देने वाला हूं, ना बताने वाला हूं, और ना ही आपसे ये फॉलो हो पाएगा। जैसे जो भैया दीदी हमारे time table बनाते हैं ना कि सुबह छह बजे उठ जाओ और छह से सात तक ब्रेकफास्ट कर लो या फिर ब्रश कर लो, नहा लो, उसके बाद फिर ऐसा नहीं हो पाता यार। मेरी बात समझना बच्चा, फॉर एन एग्जाम्पल, रात को हम सो गए, एग्जाम्पल है अभी ये जो हम जनरली फॉलो करने की कोशिश करते हैं, और फिर हमें क्या फॉलो करना है मैं आपको बताऊंगा। फॉर एन एग्जाम्पल, रात को हम सो गए, अ, बारह बजे, और मुझे ये पता है कि साढ़े छह घंटे की नींद या सात घंटे की नींद चाहिए मुझे, तो मैंने अपने डायरी में लिख लिया कि कल सुबह सात बजे मैं उठूंगा, सात से आठ जो है मैं, अ, अपना नहा धो लूंगा, फ्रेश हो जाऊंगा, फिर आठ से मैं पढ़ने बैठूंगा, आठ से दस फिजिक्स, फिर एक घंटे का रेस्ट या आधे घंटे का रेस्ट, फिर ऐसे करके। अब फॉर एन एग्जाम्पल हम सात बजे नहीं उठे और गलती से जो हमारी आंख है वो साढ़े आठ बजे खुलती है। कितना टाइम बाद? डेढ़ घंटे बाद। कल हमने ये प्लानिंग करी थी कि पूरे दिन में हम बारह घंटे की प्रोडक्टिविटी निकालेंगे, अब हमारा डेढ़ घंटा ऑलरेडी कम हो गया है। अच्छा, ये डेढ़ घंटा नहीं कम हुआ है, ये हमारा जो दिल है ना, ये हमारे साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करता है। फिर बिस्तर पर ही ये दिल हमें बोलता है, अच्छा एक छोटा सा टास्क बोला था तुझे सुबह सात बजे उठने का, वो भी तुझसे नहीं हो पाया, देख तेरे नहाने का टाइम वेस्ट हो गया, ब्रश कर नहीं पाया, अब बता तूने तो आठ से दस की फिजिक्स पढ़नी थी, साढ़े आठ तो अभी बज रहे हैं, उठेगा फिर उसके बाद फिजिक्स कब पढ़ेगा, फिर केमिस्ट्री कब पढ़ेगा, पता नहीं क्या क्या। और ऐसा सोचते सोचते हम रिग्रेट में आ जाते हैं। ऐसा करते करते लगभग लगभग साढ़े आठ के साढ़े दस हम बिस्तर पर ही बजा देते हैं। तो जो भी हमारा स्केड्यूल था वो सब खत्म हो गया। या तो हमारी विल पावर इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि अगर हमने ऐसा कुछ सोचा तो दिमाग में सीधा आना चाहिए, यार ठीक है ना भाई, कोई बात नहीं, जहां मुझे फ्रेश होना था, जहां मुझे नहाना धोना था एक घंटे में, अब मैं वो आधे घंटे में फटाफट करूंगा। जहां मुझे फिजिक्स दो घंटे पढ़नी थी, अब मैं एक घंटा पैंतालीस मिनट या डेढ़ घंटा पढ़ लूंगा। जहां मुझे केमिस्ट्री दो घंटे पढ़नी थी, अब मैं डेढ़ घंटा पढ़ लूंगा, क्योंकि डेढ़ घंटा पढ़ा तो जहां मुझे आधे घंटे का रेस्ट लेना था, अब मैं बीस मिनट का रेस्ट ले लूंगा। तो पूरे दिन में हर एक टॉपिक में दस दस मिनट कम करके वो जो डेढ़ घंटा मैं लेट हुआ हूं, मैं उसको कवर अप कर लूंगा। बट जनरली ऐसा होता नहीं है, आपके साथ क्या किसी के साथ भी नहीं होता है, मेरे साथ भी ऐसा होता होगा तो मैं भी ये सोचता रहता हूं, इसीलिए मैं ये बात बता पा रहा हूं आपको, इसलिए मैं ये बात रिलेट कर पा रहा हूं। तो सर क्या ऐसी चीज करें, किस तरीके से फॉलो करें? देखिए दो तरीके के बच्चे, पर्सनली मेरा क्या मानना है मैं आपको बता देता हूं। कोई क्या मानता है, कोई क्या मानता है, that is a very different thing. सब लोग अलग-अलग चीज को एक्सपीरियंस कर रखे होते हैं। किसी को रात को पढ़ना अच्छा लगता है, किसी को दिन में पढ़ना अच्छा लगता है। बट जो मैंने रियलाइज किया, जो मैंने फील किया, मैं आपके साथ वो शेयर कर देता हूं। मुझे ऐसा लगता है कि आपको देखिए एक पर्सनल, आपका एक फिक्स्ड स्केड्यूल होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपका एक फिक्स्ड स्केड्यूल होना बहुत ज्यादा जरूरी है बेटा, मैंडेट है ये चीज। तो क्योंकि अब हमारा फिक्स्ड स्केड्यूल होना जरूरी है, मतलब आप अगर दस बजे सो रहे हैं तो आप दस बजे सोएंगे, आप ग्यारह बजे सो रहे हैं तो ग्यारह बजे, बारह बजे सो रहे हैं तो बारह बजे। लेकिन मैं पर्सनली ऐसा फील करता हूं कि आप लोगों को रात को दस बजे फाइनली सो जाना चाहिए।
और 10 बजे जब आप सो जाए, ठीक है ना, तो आप लोगों को साढ़े छह घंटे की नींद चाहिए अगर, तो साढ़े चार बजे आपको उठ जाना चाहिए। उसके पीछे का फैक्ट है भाई, देखिए सुबह जब आप उठते हैं बहुत सारी चीजों में पॉजिटिवनेस तो होती ही होती है, नेगेटिव्स क्या होंगे वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। और आपको रात को, अब कोई बच्चा बोल रहा है अरे सर कैसी बात कर रहे हो आप, हमसे पढ़ाई नहीं हो पाती, हम तो पढ़ते ही रात को है, दो बजे तक पढ़ेंगे फिर सो जाएंगे। मैं सच बता रहा हूं बेटा, मैंने ये एक्सपीरियंस करके देखा है, तीन दिन मैंने ये एक्सपीरियंस किया और तीन दिन मैं रात को दो बजे सोया, ठीक है ना। अब रात को दो बजे सोने के बाद कायदे से मुझे साढ़े आठ बजे उठ जाना चाहिए, राइट। बट यहां जब मैं देख रहा था तो ये जो दस से दो की जो मेरी प्रोडक्टिविटी थी ये उतनी निकली ही नहीं। एक तो मैं पूरा दिन थक चुका था, ठीक है ना, ये उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं निकली। और यहां मैं साढ़े आठ बजे नहीं उठा बेटा, यहां मैं उठा नौ बज के पैंतालीस मिनट पे। तो एक हिसाब से, और ये है भाई साइंटिफिकल फैक्ट है, आप जितना जल्दी सोते हो उतनी जल्दी आपकी नींद पूरी होती है, ये मैं मानता भी हूं और ये फैक्ट भी है, ठीक है ना। तो आप ये समझ रहे हो कि मेरा पूरा का पूरा स्केड्यूल बिगड़ गया, तो मुझे क्या अच्छा लगेगा? बड़ा ऑब्वियस सी बात है, मुझे तो यही अच्छा लगेगा जो मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। आप आजमा के देख लेना, रात को जैसे ही आपके पेरेंट्स सो जाते हैं उसके बाद जो आप सोचते हो ना, आपको लगता है मेरी तो बहुत ज्यादा प्रोडक्टिविटी बन रही है, ऐसा होता नहीं है यार, ठीक है ना। या तो हमारा will power इतना ज्यादा स्ट्रांग है कि भाई हम बैठे हैं पढ़ने तो हम सिर्फ पढ़ ही रहे हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, मोबाइल में एक सिंगल रील नहीं देखेंगे, तो, तो आप कर लो, कोई दिक्कत नहीं। मैं भी पहले लेट नाइट पढ़ता था और मैंने काम भी पांच साल तक लेट नाइट किया है, लेकिन, लेकिन मैंने ये चीज आजमा के देखी है। अब जब आप स्कूल जाओगे ना तो भी तो आपको जल्दी ही सोना पड़ेगा, तो भी तो आपको जल्दी उठना पड़ेगा, ठीक है ना। तो आप ये रूटीन फॉलो करो यार, ये बहुत बेस्ट रूटीन है, ठीक है ना। तुम्हारे पास दिन है यार, हम इसको ऐसा मान के चल रहे कि एक तारीख से हमारी छुट्टी पड़ रही है मान लो, ठीक है, तुम्हारे पास अभी दिन है, तुम कर सकते हो इसको। देखिए टाइम लगेगा, ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में हो जाएगा। जब हम रात के ढाई बजे सोने वाले लोग हैं तो हम दस बजे एकदम से कैसे सो जाएंगे? तो हो सकता है कि एक से डेढ़ दिन हमारी नॉन प्रोडक्टिविटी भी निकली। तो आप, आप क्या करो, आप जो है ना लेट सो जाओ, सुबह जल्दी उठ जाओ, बोल दो पेरेंट्स को, किसी को लगा लो कि नहीं यार मुझे पक्का जल्दी उठाना ही है चाहे कुछ भी हो जाए, और वो दिन आपका थोड़ा सा उतना प्रोडक्टिव नहीं रहेगा, लेकिन उस दिन पूरे दिन में मत सोना, अपने अकॉर्डिंग सो जाना। जब आप दस बजे सो जाओगे सुबह साढ़े चार बजे। अब कुछ बच्चों का क्वेश्चन ये रहता है कि सर रात को दस बजे सोने के बाद भी आंख तो आठ बजे ही खुलेगी। देखिए यार ऐसा नहीं होता है। क्या होता है ना, अब ये डेडिकेशन और ये जो गोल ओरिएंटेशन है, ये जो आपके, जो आपके अंदर की जो मोटिवेशन है ना, वो आपको जो है ना सुबह साढ़े चार बजे उठाई थी है। जब आप एक बार इस दिमाग को बोलते हैं, इस दिल को बोलते हैं कि भैया मुझे सुबह चार बजे या साढ़े चार बजे उठना है, तो आप ये नोटिस करना, एक बार आप साढ़े चार बजे आंख जरूर खुलती है आपकी।
उसके बाद आपके सामने दो डिसीजन होते हैं कि पांच मिनट और सो जाऊं या जो है ना साढ़े चार बजे उठ जाऊं। अब अगर आप पांच मिनट और सो गए तो आपकी आंख सीधा सुबह आठ बजे खुलेगी, मैं फिर बता रहा हूं आपको। अब वो उस टाइम पे आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है। आपकी नींद आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है या आपके ये जो गोल्स है, जो आपका सपना है, जो आपने ले रखा है, उसको पूरा करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो सबसे पहले पहले भैया आपका स्केड्यूल तो फिक्स हो गया, फिक्स होना जरूरी है। अब कोई बच्चा चलो ठीक है मान लो दस बजे नहीं सो पा रहे, बारह बजे सोना है, ठीक है भाई तुम बारह बजे सो जाओ, बारह से लेकर सुबह साढ़े छह बजे उठ जाना, ठीक है ना। नहीं हो पा रहा चलो ठीक है सर हम तो दो बजे सोएंगे, ठीक है भाई दो बजे सो जाओ, सुबह साढ़े आठ बजे उठ जाना। फिक्स होना जरूरी है, ठीक है ना। पर्सनली मेरी ओपिनियन मांगोगे तो मैं कहूंगा यार ये चीज ठीक है, बिल्कुल सही है, जो भी काम करने। एक तो क्या होता है ना, देखो यहां तुम साढ़े आठ बजे उठोगे, या कुछ बच्चे मान लो ऐसा बोलता है सर तीन बजे सो जाता हूं, ठीक है कोई बात नहीं, मान लेता है साढ़े नौ बजे उठना है तुम्हें। यहां तुम साढ़े नौ बजे उठोगे ना तो तुम्हें यार दिमाग है ना भाई, दिमाग है, हमारी क्लासेस एनी how तीन बजे से स्टार्ट हो ही जाती है, ठीक है ना। अब तुम साढ़े नौ बजे उठे तो एक हिसाब से अगर तुम देखोगे तो दस बजे से मान लेते हैं, दस से तीन तक मेरे पास पांच घंटे है, यहां पर नौ से तीन तक मेरे पास छह घंटे है, यहां पर सात से तीन तक मेरे पास आपका आठ घंटे हो गए एक हिसाब से, और यहां पर तो यार पांच से तीन तक मेरे पास दस घंटे हो गए। तो जब तक मैं कोचिंग जाऊंगा यहां मेरे पास सिर्फ तीन घंटे होंगे, हड़बड़ाहट में काम करूंगा, या मेरे पास छह घंटे होंगे फिर भी ठीक है, यहां तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन यार यहां पर पूरे दस घंटे हैं। जो भी मेरा काम होगा मैं बहुत अच्छे से कर पाऊंगा, मेरे बैकलॉग्स भी कंप्लीट कर पाऊंगा और मैं अपना जो आगे का सिलेबस है उसको भी कर पाऊंगा, ठीक है ना। मान लेते हैं चार घंटे की कोचिंग भी है, कोचिंग से आ गए तो कोचिंग से आते ही कोचिंग वाला रिवाइज कर लिया, क्योंकि जो आज पढ़ाया वो सेम डे रिवाइज कर लिया, सो गए अपना, सुबह उठे, अब जो बैकलॉग्स है उस पर काम कर रहे हैं। बैकलॉग्स के लिए आपको देखो, देखिए तो मैंने आपको तीन चीजें बोली। आपका स्लीप जो है, स्लीप साइकिल जो स्लीप स्केड्यूल है वो फिक्स होना चाहिए, आपका जो स्लीप स्केड्यूल है वो फिक्स होना चाहिए पहली बात। आपका जो वेकअप स्केड्यूल है वो फिक्स होना चाहिए, आपका जो वेकअप स्केड्यूल है वो फिक्स होना चाहिए। दूसरा, आपका जो डाइट है उसके अंदर भाई नो मोमोज नो चाउमीन, ये तीस दिन के लिए आप एक हिसाब से मॉन्क मोड में, लोग इक्कीस दिन बोलते हैं, हम तीस दिन मान के चलते हैं, एक मॉन्क मोड में चले जाते हैं हम लोग, ठीक है ना। हम ये सब चीज अवॉइड कर लेते हैं भाई, ठीक है ना। हम एक गोल बना लेते हैं अपना कि भाई मुझे अगर रेस्ट लेना है, फॉर एन एग्जाम्पल आपको मोबाइल यूज करना है फॉर एन एग्जाम्पल, तो एक टाइम बना लो कि भाई मैं जो है ना एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, दिन के दो बजे से लेकर और दो पैंतालीस तक या ढाई बजे तक या तीन बजे तक मान लेते हैं मैं मोबाइल यूज करूंगा, ये मोबाइल यूजेज का टाइम। अब चाहे कुछ भी हो जाए, इससे पहले तो मैं कोई रील, कोई भी एक्स्ट्रा टाइम मैं मोबाइल पे नहीं बिता रहा हूंगा या बिता रही होंगी, और इससे पहले मैं पूरा प्रोडक्टिव रहूंगा। एक नशेड़ी को जब बोला जाता है ना कि भाई शाम को छह बजे जो है ना ठेका खुलेगा, तो वो चाहे कुछ भी हो जाए बाकी सारे काम कंप्लीट कर ही लेता है शाम को छह बजे से पहले पहले। वही आपको करना है। बात समझ में आ रही है? तो ये आपका हो गया। और कभी भी ऐसा मत करो कि दो से चार फिजिक्स पढ़ूंगा, तीन से पांच केमिस्ट्री, नहीं, ठीक है भाई, गोल बना लो एक, आप अपना शीट बना के एक दिन, मतलब कल के जो गोल्स है वो आज रात को हम डिसाइड करेंगे। आज रात को हम एक पेपर पे लिख लेंगे, आज रात को हम पेपर पे पूरा डिसाइड कर लेंगे, पूरा सेट कर लेंगे कि भैया मुझे अपना एक कोई भी टॉपिक आपने डूएबल कर लो। ऐसा नहीं कि भाई तुमने सात टॉपिक पहले ही दिन कर ली, या अभी मेरी ये वीडियो देखने के बाद इतना मोटिवेट हो गए कि पूरा शेड्यूल बनाने बैठ गए, शेड्यूल बनाया, पहले दिन तो दस घंटे पढ़ लिए और उसके बाद जो है ना फिर पढ़ ही नहीं पा रहे। देखो फैक्ट है, तुमने टॉपिक डिसाइड कर लिया, ठीक है ना, पहले दिन थोड़ा कम पढ़ो, फिर थोड़ा सा और ज्यादा, फिर थोड़ा सा और ज्यादा, हफ्ता तुम थोड़ा सा कम पढ़ लोगे, बट आठवें दिन तुम, तुम्हें लगेगा कि हाँ यार ठीक है, चीजें ठीक हो रही है। और साथ साथ में यार एक और चीज जो मस्ट है वो है मेडिटेशन प्लस एक्सरसाइज, वो है मेडिटेशन प्लस एक्सरसाइज, ठीक है ना। अब तुम कहोगे सर एक्सरसाइज का टाइम फिक्स कर लेते हैं, तुम्हारा कोई तुम्हें बॉडी तो बनानी नहीं है भाई, एक्सरसाइज मतलब मुझे जिम नहीं जाना, यहीं पे घर पे ही करना है, वॉक कर लो चाहे। अब तुम्हें बॉडी तो कोई बनानी नहीं है, ठीक है भैया, बिल्कुल सही बात है सर, नहीं बनानी, तो क्या करे, ठीक है ना, पढ़ने का मन नहीं करता, जिस समय तुम्हें लग रहा है यार आलसपना आ रहा है, पढ़ने का मन नहीं कर रहा, जाओ वॉक करने निकल जाओ, एक्सरसाइज कर लो। किसने बोला है भाई उस टाइम पे तुम्हें मूवी देखनी है या उस टाइम पे तुम्हें लेट के सोना ही है, जाओ अपना एक्सरसाइज कर लो। तो वो जो टाइम आपका पढ़ने का मूड नहीं करेगा तो तुम्हारा अब जो है ना एक्सरसाइज भी हो गया उस टाइम पे, और जो तुम्हारा आलसपन था वो भी दूर हो गया। अब तुम आओगे, अपना एक सेंस ऑफ अचीवमेंट होगा, पढ़ाई पे बैठ जाओगे, पढ़ाई कर लोगे। गॉट इट गाइस? तो एक तो ये वाली बात हो गई। और साथ ही साथ में यार अपना टास्क जो है ना, देखो आपको, आपको डेली बेसिस पर यह देखना है कि मुझे जो है ना कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ना है। ऐसा नहीं करना है कि आपने जो है ना पहले चार दिन तो यार दबा के पढ़ाई कर ली, अब चलो ठीक है भाई चार दिन बहुत पढ़ लिए, तीन दिन छुट्टी मार ली। ना भाई ना, बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि आप कॉन्सेप्ट देखो, मान लेते हैं हम पहले चार दिन छह छह घंटा पढ़ लिया दबा के, अब हमने थ्री डेज की छुट्टी ले ली, यहां पढ़े ही नहीं, तो पूरे हफ्ते में हम चौबीस घंटे पढ़ लिए। सही है, पूरे हफ्ते में हम कितना पढ़ लिए, चौबीस घंटे पढ़ लिए। लेकिन वहीं पर अगर मुझे सात दिन पढ़ना है तो साढ़े तीन घंटे भी पढ़ लूंगा ना, जो छह घंटा है वो तो बहुत ज्यादा हो गया, साढ़े तीन घंटे भी पढ़ लूंगा ना, छह का बिल्कुल आधा हो गया एक हिसाब से, छह तीन अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, साढ़े इक्कीस घंटे हो गया।
ठीक है ना? एक मिनट, सात तीन इक्कीस हो गए ना, इक्कीस और साढ़े तीन, साढ़े चौबीस घंटे हो गए, साढ़े चौबीस घंटे हो गए। मतलब आप देख पा रहे हो जहां मैं रोज साढ़े तीन घंटे पढ़ रहा हूं और जहां मैं हफ्ते में चार दिन छह छह घंटा पढ़ रहा हूं, तो भी यहां पर घंटे कम है और यहां पर ज्यादा है। कॉन्सेप्ट समझ पा रहे हो आप? तो इसका मतलब आपको अगर घूमना भी है ना तो आप थोड़ा थोड़ा पार्ट्स पार्ट्स में, ऐसा नहीं कि भाई बिल्कुल ही सब चीज छोड़ देंगे या बिल्कुल ही सब चीज खत्म कर देंगे, चलो भाई तीन दिन हमको करेंगे ही नहीं, ठीक है, कम कर लो थोड़ा सा, रोज पढ़ो कंसिस्टेंसी के साथ, तो एटलीस्ट आप कॉन्टैक्ट में भी हो स्टडीज के और आपको एक अचीवमेंट भी लगे कि नहीं यार मैंने रोज पढ़ाई करी, मैं आज भी कर रहा हूं, कल भी, परसों भी, तरसों भी। ये छोटी सी वीडियो थी, ऐसी वीडियोस आपके पास आती रहेंगी। मेरा बस सिर्फ इतना ही था। वीडियो देखे बोलने का तो मेरा बहुत मन है, बहुत सारी बातें और बोलनी है, और अगर आपको लगता है कि आपको आपके ऐसे और वीडियोस बनाऊं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इससे क्या होता है, थोड़ी सी मोटिवेशन मिलती है कि हाँ ठीक है, बच्चा भी चाहता है, वाकई में बच्चा स्टक है इन सब चीजों में और बच्चे को आगे वीडियो सही है। भाई डिस्क्रिप्शन में कोड दे रखा है, आपको VKARMY कोड यूज करना है प्लस पे आने के लिए। फिलहाल 20% ऑफ मिल रहा है भाई, फटाफट आ जाओ, बहुत सस्ते कोर्सेज है, ठीक है ना। और मिलेंगे आपसे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए यार ऑल द वेरी बेस्ट बच्चे पार्टी, बाय गाइस, बाय यस, जय हिंद।